यहां हमारे पास क्या है एक neutral body है यानि कि number of electrons और number of protons बराबर हैं इस neutral body में अब हमें अगर इसे charge करना है तो हम इसे कैसे charge कर सकते हैं बहुत सारे तरीके हैं उनमें से induction भी है तो अगर हम इसे induction से charge करना चाहते हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा तो यहां हमने एक negatively charged body को इसके पास रखा बिना टच किये और उससे क्या हुआ उससे सारे negative charge यानि electrons दूसरी तरफ चले गए तो negative charges दूसरी तरफ चले गए इस तरफ से positive charge रह गया तो यह end यानि end A positively charged हो गया और end B negatively charged हो गया अब यहां तक तो हम जानते हैं कि induction में यही होता है पर जैसे ही हम इस charge body को यहां से हटा लेंगे तो क्या यह neutral body फिर भी charge रहेगी वो charge नहीं रहेगी तो वापस से वो neutral हो जाएगी अगर हमें इस body को charge ही रखना हो तो क्या करना पड़ेगा यानि कि induction से हम इस body को permanently अगर charge करना चाहें तो वो कैसे कर सकते हैं उसके लिए हमें एक और चीज़ की सहायता लेनी पड़ेगी या help लेना पड़ेगा वो है earthing का तो हम समझ लेते हैं कि यहाँ पर हो क्या रहा है induction की वज़े से induction की वज़े से यहाँ पर क्या होता है यहाँ पर इस तरफ हमारे पास bound charges है यानि कि यह charges अपनी जगह पर fixed हैं तो यहाँ पर हमारे पास क्या है positively charged end है यह because यहाँ पर electrons की कमी है और यह जो electrons या negative charge है वो repel हो गए ह इसकी वज़े से वो दूसरी तरफ चले गए हैं यह है free charges यानि कि यह free to move है यह easily move हो सकते हैं जब भी हम इसको हटाएंगे तो यह वापस move होके redistribute हो सकते हैं तो यह free वाला पार्ट है यह bound वाला पार्ट है तो अब हमें अगर इस चीज़ को charge करना है तो हम इस free वाले पार हम अब इस position में earthing यानि earth से इसे connect कर देते हैं end B को जब हम end B को earth से connect करते हैं तो क्या होता है end B negatively charge था बहुत सारे electrons यहां जमा थे जैसे ही earth से connect हुआ तो earth ने क्या किया वो सारे excess electrons जो एक तरफ ज्यादा थे उन्हें accept कर लिया तो electrons earth की तरफ transfer हो गए और जब electrons earth की तरफ transfer हो गए तो total में क्या हुआ total में तो यह neutral ही था अब इसमें से electrons की कमी हो गई यानि यह क्या हो गया positively charged और अब हम जब इस negative rod को वहां से हटा लेंगे तो भी यह positively charged ही रहेगा क्योंकि इसके अंदर को electron तो आ नहीं रहा तो अब permanently यह charge इसके अंदर रह गया तो जब हम यह rod हटा लेंगे तो भी यह positively charged ही यह body और इसमें important है कि जब हमने यह हटाया तब हम earthing भी हटा दें क्योंकि earthing से वापस electron यहां आ सकते हैं तो हमने क्या किया पहले electrons को allow किया बाहर जाने के लिए जब वो बाहर चले गए हमने earthing हटा ली और फिर rod भी हटा ली और अंदर में क्या रह गया सिर्फ positive charge रह गया इसके अंदर negative charge आने का कोई रास्ता हमने नहीं छोड़ा और फिर positively charged ही रह जाएगी यह body तो इस process से हमारे पास एक positively charged body रह गई वो है AB तो अब हमारे पास जो conductor AB है वो positively charged है तो इसे हमने positively charge किया earthing के help से और induction के help से तो induction के help से हमने charges को separate किया और फिर earthing के help से negative charges को बाहर निकाल लिया और हमें positively charged body मिल गई अब फिर से हम एक neutral body लेते हैं और इस बार अगर हमें इसे negatively charge करना हो पिछली बार हमने देखा कि हमने उस body को positively charge किया पर अगर हमें इसे negatively charge करना हो तो हम क्या कर सकते हैं तो इस बार हम इस neutral body के पास में एक positively charged rod लाएंगे फिर से induction के process की वज़े से जो negative charge है वो इस तरफ आ जाएगी end A की तरफ क्योंकि negative charge इस positive rod से attract होगी और जो end B है वहाँ पे ज़ादा positive charge होगा क्योंकि electrons वहाँ से इधर आ गए हैं वहाँ पे electrons की shortage है तो हमारे पास end A है जो negatively charge है और end B है जो positively charge है तो अब हमारे पास क्या है हमारे पास इस तरफ negative charge है जो you तो freely move हो सकता है पर इस case में इस positive rod की वज़े से वो यहाँ पर bound हो गया है तो यह attract होके यहाँ पर bound हो गया है और positive charge जो है वो तो वैसे भी कहीं flow नहीं होता तो एक end में हमारे पास positive charge है और एक end में negative charge है जो negative charge भी फिलाल bound है इस rod की वज़े से अब अगर हम यहाँ पर earthing करते हैं यानि earth से end B को connect करते हैं तो क्या होगा ये जो end B था वो बहुत strongly positively charge था उसकी वज़े से क्या हुआ earth ने कुछ electron supply कर दिये ताकि वो neutral बन जाए तो end B neutral हो गया लेकिन end A पर अलरड़ी हमारे पास electrons extra थे जो bound थे तो हमारे पास total में इस body में क्या हुआ total number of electrons बढ़ गए है ना तो जब total number of electrons बढ़ जाएंगे तो ये body negatively charge हो गई अब हमने earth का connection हटा दिया और फिर हमने वो rod भी हटा दी अब क्या रह गया इस body में ज्यादा negative charge और कम positive charge तो total में ये body क्या हो गई negatively charged हो गई तो हमने क्या किया induction और earthing के help से इसे charge कर दिया तो हमारे पास अब जो body है वो negatively charged body है और ये हुआ क्योंकि हमने पहले charge separation किया फिर हमने earthing किया जिससे extra electrons इस body में आ गए और ये body total में negatively charge हो गई तो किसी भी object हो अगर हमें induction के थूँ charge करना है तो induction से हम separation करेंगे charges का और फिर earthing करेंगे और वो body charge हो जाएगी